हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? वेलकम है आपका मेरे चैनल एवरीथिंग is here पर। तो आज गाइस मैं आपके लिए नई वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ Dark Season 1 के पहले दो episode. तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए शुरू करते हैं आज की video. Let's go. Season 1 में आपको तीन टाइमलाइन देखने को मिलेगी, जो कि है 1953 और 1986 और 2019 की। अब मैं आपको दो फैमिलीज़ के बारे में बताऊंगा। पहली फैमिली है नेल्सन फैमिली और यहाँ की टाइमलाइन है 2019 की। इस फैमिली में माता पिता और तीन बच्चे हैं। पिता का नाम है अल्रिक नेल्सन और माता का नाम है कैथरीन नेल्सन और उनके बच्चों का नाम है मैग्नस, मार्था और मिकल। और दूसरी फैमिली है कैनवर्ल्ड फैमिली। इस फैमिली में माइकल और हैना है और इनके बच्चे का नाम जोनस है। स्टार्टिंग में मैंने आपको दो फैमिलीज़ के बारे में इसीलिए बताया है ताकि आप इस स्टोरी को इजीली समझ पाएँ। तो फर्स्ट episode की स्टार्टिंग में हम देखते हैं माइकल कैनवर्ल्ड को, जो कि खुद को फांसी लगाकर मार लेता है। मरने से पहले उसने एक नोट लिखा था। उस नोट पर साफ-साफ लिखा था कि इस नोट को 4 नवंबर रात दस बज के तेरह मिनट के बाद ही खोला जाए। ये नोट माइकल की माँ के पास था, जिसका नाम इनस कैनवर्ल्ड था और इनस 4 नवंबर का वेट कर रही थी ताकि वो उस नोट को पढ़ सके। अपने पिता की मौत की वजह से जोनस काफ़ी डिस्टर्ब हो गया था और वो काफ़ी दिनों तक अपनी क्लास भी अटेंड नहीं कर रहा था। इसके अलावा जोनस एक मेंटल थेरेपी भी कर रहा था और कुछ दिन थेरेपी में रहने के बाद उसे कुछ अच्छा फील हो रहा था। जोनस की मां का अफेयर अल्रिक नेल्सन के साथ चल रहा था और इस अफेयर के बारे में अल्रिक के परिवार को नहीं पता था। तो काफ़ी दिनों के बाद जोनस वापस स्कूल जाता है और उसे वहां उसका बेस्ट फ्रेंड बार्थोस टाइडमैन वेलकम करता है। अब यहाँ टाइडमैन फैमिली का रोल भी इस सीरीज़ में काफ़ी इंपॉर्टेंट है और टाइडमैन फैमिली की इंट्रोडक्शन हम आगे करेंगे क्योंकि अभी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। तो बार्थोस मार्था नेल्सन को डेट कर रहा था और इस सीन में हम समझ पाते हैं कि मार्था जोनस की लव इंटरेस्ट थी। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि शहर में एरिक नाम का पर्सन 13 दिन से गायब था और अल्रिक उस पर्सन को ढूंढने का काम कर रहा था। अल्रिक एक पुलिस ऑफिसर था और उसकी सीनियर ऑफिसर का नाम था शार्ले डॉपलर। अब यहाँ फिर से डॉपलर फैमिली भी इस सीरीज़ में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, लेकिन हम इसके बारे में भी आगे बात करेंगे। तो इस केस पर अल्रिक को छानबीन करते देख हम लोग इस टाउन से जुड़ी कुछ अनोखी बातें जान पाते हैं। पहली बात ये कि आज से ठीक 33 साल पहले 1986 में अल्रिक का भाई मैट भी एकदम अचानक गायब हुआ था और प्रेजेंट में अल्रिक के गायब होने पर अल्रिक की मां जेन का कहना था कि आज 33 साल बाद सब कुछ फिर से रिपीट हो रहा है।
इसके बाद हम गायब अल्ड्रिक को देखते हैं एक ब्लू रूम में जहाँ वो सोने की कोशिश कर रहा था और उस रूम में काफ़ी लाउड म्यूज़िक चल रहा था। इधर हम कुछ स्कूल के स्टूडेंट्स को देखते हैं। यहाँ ये बच्चे ड्रग्स के बारे में बात कर रहे थे। बातों बातों में हमें पता चलता है कि गायब होने से पहले एरिक ने विंडन केव्स के पास कुछ ड्रग्स छुपाए हैं और ये बच्चे ड्रग्स को रात में वापस लाने का प्लान बना रहे हैं। और प्लान के हिसाब से आज रात स्कूल में पेरेंट्स टीचर मीटिंग होने वाली है और उसी टाइम ये बच्चे विंडन केव के पास जाकर वहाँ से ड्रग्स चुरा लाएँगे। इस ड्रग चोरी गैंग में अल्ड्रिक के तीनों बच्चे मैग्नस, मार्था और मिकल थे और इन तीनों के अलावा इनके साथ जोनस और बार्थोस भी था। जब ये विंडन केव के पास पहुँचते हैं तो इन्हें फ्रांसिस्का डॉपलर दिखाई देती है, जिसने पहले ही ड्रग्स को ढूंढ लिया था। फ्रांसिस्का शार्ले डॉपलर की बेटी थी। मैंने आपको पहले बताया था कि शार्ले डॉपलर एक सीनियर पुलिस ऑफिसर है, अल्ड्रिक नाम के पुलिस ऑफिसर की। अब इन बच्चों में ड्रग्स को लेकर बहस होने लगती है, तभी उन्हें केव के अंदर से एक आवाज़ आती है। इस आवाज़ के बाद उन बच्चों की टॉर्च लाइट्स जगमगाने लगती हैं। ये सब देखकर ये बच्चे डर के मारे वहाँ से भागने लगते हैं। इधर हम सब एक बूढ़े आदमी को देखते हैं। ये आदमी पेरेंट टीचर मीटिंग को इंटरप्ट करता है। ये आदमी बार बार यही कह रहा था, it's going to happen again, मतलब ये सब फिर से होने जा रहा है। इस सब के बीच हमें पता चलता है कि इस बूढ़े आदमी का नाम हेलगे डॉपलर है, जो कि शार्ले डॉपलर का फादर इन लॉ है। इधर हम सब वो बच्चों को देखते हैं जो कि विंडन केव से डरकर दूर भाग रहे थे। भागते भागते जोनस गिर जाता है और उसे वहाँ अपने डेड फादर दिखते हैं, जो कि किसी इंक से कवर थे। जोनस तुरंत वहाँ से भागकर अपने फ्रेंड्स के पास पहुँचता है। वहाँ सब शांत होने पर इन बच्चों को पता चलता है कि भागते समय इस ग्रुप का सबसे यंग बच्चा मिकल गायब हो चुका है। ये बच्चे तभी अपने पेरेंट्स को कॉल करते हैं और अल्ड्रिक अपने सबसे छोटे बच्चे मिकल के गायब होने से परेशान हो जाते हैं। अल्ड्रिक पुलिस फोर्स के साथ जंगल में मिकल को ढूँढने जाते हैं। थोड़ी आगे जाने के बाद उन्हें एक बच्चे की लाश मिलती है। अल्ड्रिक घबराते हुए उस बच्चे का चेहरा देखते हैं, पर यह उनका बच्चा मिकल नहीं था। इस लाश के कान और आँख पूरी तरह जल चुके थे और इस लाश के पास बहुत पुराना स्पीकर पड़ा था, जिसमें 1980s के गाने चल रहे थे। इतना ही नहीं, इस लाश का ड्रेस भी कुछ 1980 के बच्चों जैसा ही था। इधर हम देखते हैं इनस कैनवर्ल्ड को और हमें पता चलता है कि आज फोर्थ नवंबर यानी आज रात दस बज के तेरह मिनट के बाद इनस अपने बेटे माइकल का नोट पढ़ सकेंगी। समय होते ही एनस उस नोट को पढ़ती हैं। इस नोट को पढ़ने के बाद वो रोने लगती हैं। सीन चेंज होता है और हम देखते हैं गायब हुए अल्ड्रिक को वापस से उस ब्लू रूम में। अल्ड्रिक की आँखों और कानों को kind of metal ring cover कर रही थी। यही नहीं, यहाँ एक आदमी भी था जिसने अल्ड्रिक को कुछ एक्सपेरिमेंट करने जैसा चेयर पे बाँध रखा था। यही नहीं, ये आदमी अल्ड्रिक के नेक में एक कॉइन का लॉकेट बनाकर डालता है और फ़र्स्ट एपिसोड यहीं ख़त्म हो जाता है।
इससे पहले मैं आपको सेकंड episode explain करूँ, उससे पहले मैं आपको थर्ड फैमिली यानी डॉपलर फैमिली के बारे में बताना चाहूँगा। जब पेरेंट टीचर मीटिंग में वो आदमी आता है, उस आदमी का नाम हेलगेट डॉपलर और हेलगेट के बेटे का नाम पीटर डॉपलर, पीटर की वाइफ का नाम शॉर्ले डॉपलर जो कि एक सीनियर पुलिस ऑफिसर है और इनके बच्चे का नाम फ्रांसिस्का और एलिजाबेथ है। और फोर्थ फैमिली यानी टाइडमैन फैमिली में अलेक्जेंडर और रेजिना है और इनके बेटे का नाम बार्थोज है। अब मैंने आपको चार फैमिलीज के बारे में बता दिया, अब आप इस स्टोरी को इजीली समझ पाओगे। तो चलिए गाइस सेकंड episode हम स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि विंडन शहर में अक्सर लाइट्स जगमगाती रहती हैं और जब भी ऐसा होता है तो ज़मीन पर मरे हुए पंछी पाए जाते हैं। इधर हम सब अल्रिक को देखते हैं जो कि जंगल में मिली उस बच्चे की लाश को जांच करवाने के लिए डॉक्टर के पास लेकर गए थे। डॉक्टर का कहना था कि इस बच्चे के ईयर ड्रम फट चुके हैं। ऐसा आमतौर पर तब होता है जब किसी व्यक्ति को बहुत तेज घुमाया जाता है। यहाँ हैरान कर देने वाली बात ये थी कि इस बच्चे के कपड़े आदि 1980 के थे और इस बच्चे की गर्दन से एक कॉइन बंधी हुई थी और वो कॉइन 1980s की थी। ये बातें बहुत ही हैरान कर देने वाली हैं। इन घटनाओं के दौरान हम दो लोगों को अजीब बिहेव करते देखते हैं। पहला व्यक्ति था पीटर डॉपलर और उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे कि वो अपनी पत्नी शॉर्ले डॉपलर से कुछ छुपा रहा है। और दूसरा व्यक्ति था टोरेंट नेल्सन जो कि अल्रिक नेल्सन के पिता थे और वो उस वक्त पर घर पर नहीं थे जब मिकल गायब हुआ था। अल्रिक खुद भी अपने बेटे को ढूंढ रहे थे और ढूंढते ढूंढते अल्रिक को एक दरवाजा मिलता है जो कि विंडन केव के पास वाले न्यूक्लियर पावर प्लांट से कनेक्ट करता था। अब पावर प्लांट जो कि हाई सिक्योरिटी एरिया था तो अल्रिक उसके अंदर नहीं जा सकते थे, इसीलिए वो पावर प्लांट को सर्च करने के लिए सर्च वारंट की रिक्वेस्ट करते हैं। करंटली इस पावर प्लांट को अलेक्जेंडर ट्रीडमैन मैनेज कर रहे थे और अलेक्जेंडर की वाइफ रेजिना विंडन होटल को मैनेज कर रही थी। आगे हम देखते हैं अलेक्जेंडर थोड़ा नर्वस थे और उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी चीज़ को छुपा रहे हैं। इधर हम देखते हैं अल्रिक की सर्च वारंट की रिक्वेस्ट रिजेक्ट हो जाती है और वो इस बात से बहुत अपसेट थे। अल्रिक अलेक्जेंडर से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो उन्हें उसके बेटे मिकल को ढूंढने में मदद करे। और अल्रिक उदास होने की वजह से हाना को भी इग्नोर कर रहे थे जिससे उनका अफेयर था। हाना काफ़ी कोशिश करती है ताकि उनका अफेयर कैरी ऑन रह सके, पर अल्रिक का दिल बिल्कुल नहीं था इस अफेयर को कैरी ऑन रखने का, क्योंकि उन्हें अपने बेटे के गायब होने का बहुत दुख था और वो बहुत अपसेट थे। इधर हम जोनस को देखते हैं। जोनस को अक्सर अपने पिता से जुड़े डरावने सपने आते थे। जोनस अपने पिता के रूम में छानबीन करने जाता है, जहां उसे एक विंडन केव का मैप मिलता है और इस मैप पे विंडन केव के बारे में कुछ नोट लिखा था। इन घटनाओं के दौरान हम एक अनजान व्यक्ति को हुडी में देखते हैं जो कि विंडन केव से बाहर निकलता है और इस व्यक्ति के हाथ में एक ब्रीफकेस था। ये व्यक्ति विंडन होटल में जाकर एक रूम लेता है और उस रूम में बहुत सारे आर्टिकल लगाता है और जो कि टाइम ट्रैवल से रिलेटेड थे और कई न्यूज़पेपर कटिंग भी लगाता है।
और इन कटिंग में से एक पे लिखा था वेयर is Mikkel, मतलब मिकल कहाँ है। ये व्यक्ति वेयर शब्द को काट के वहाँ पे when is Mikkel लिखता है, मतलब मिकल कब है। इसके बाद हम इस व्यक्ति के रूम में एक मशीन देखते हैं जो कि टाइम मशीन जैसी लग रही थी। इधर हम गायब मिकल की झलक देखते हैं और मिकल विंडन केव से बाहर आ रहा था। केव से बाहर आने के बाद मिकल तुरंत अपने घर की तरफ भागता है। इससे पहले वो अपने घर के अंदर जा पाता, एक हाई स्कूल स्टूडेंट उसे अंदर जाने से रोकता है। इस स्टूडेंट का कहना था कि वो इस घर में रहता है। हैरान कर देने वाली बात ये थी कि इस स्टूडेंट का नाम अल्ड्रिक नेल्सन था। हम देखते हैं मिकल यंग अल्ड्रिक और उसकी गर्लफ्रेंड कैथरीन को देखता है। उनके जाते ही वो वहाँ का न्यूज़पेपर उठाता है और देखता है कि उस न्यूज़पेपर पर डेट 5 नवंबर 1986 है, यानी मिकल 33 साल पीछे पास्ट में आ चुका है और यहाँ वो अपने ही माता पिता से मिल रहा है, जो कि उस वक्त पर टीनेजर यानी गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड थे। और सेकंड एपिसोड यहीं ख़त्म हो जाता है। तो हाँ गाइज, ये थे Dark Season 1 के पहले दो episode. तो अगर आपको थर्ड और फोर्थ episode भी देखने हैं तो बस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो और बेल आइकन ऑन कर लो ताकि मैं जब भी थर्ड और फोर्थ episode अपलोड करूं तो आपको उसकी नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो मैं आपको मिलता हूं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें। जय हिंद।